हेलो एवरीवन, तो अभी मैं Excel को ओपन कर रहा था। ओपन करते वक्त ये मुझको कुछ इस तरीके से शो करने लगा, updating office please wait a moment. अब इसको देखकर मुझे लगा कि Microsoft Office अपडेट हो रहा है। अब थोड़ी देर वेट करने के बाद भी ये मुझको सिर्फ यही मैसेज शो कर रहा था। इसको मैंने गूगल पे सर्च किया तो मुझे पता लगा ये एक तरीके का एरर है। इसके बारे में थोड़ा सा और सर्च करने के बाद मुझे इसके दो सॉल्यूशन मिले। बात करते हैं पहले सॉल्यूशन की। स्टार्ट बटन के ऊपर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम सर्च करेंगे सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन, इसको हम ओपन कर लेंगे। यहाँ पर हम सर्विस के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विसेज, इस ऑप्शन को हम सेलेक्ट करेंगे और डिसेबल ऑल के ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद अप्लाई के ऊपर क्लिक करके इसको हम OK कर देंगे। सिस्टम को हम रिस्टार्ट करेंगे, ये एरर हमारा रिमूव हो जाएगा। बात करते हैं सेकंड सॉल्यूशन की। यहाँ पर हम कंट्रोल पैनल को ओपन करेंगे। यहाँ पर ऑप्शन है अनइंस्टॉल अ प्रोग्राम, इसको हम ओपन करेंगे। यहाँ पर हम देखेंगे Microsoft Office. Microsoft Office का वर्जन आपका कोई भी हो सकता है। अभी हमारा ऑफिस वर्जन है होम एंड स्टूडेंट 2019। तो Microsoft Office को हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा चेंज का, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्विक रिपेयर हमारा सेलेक्ट रहेगा, रिपेयर के ऊपर हम क्लिक करेंगे। वापस से रिपेयर के ऊपर हम क्लिक करेंगे। रिपेयरिंग प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो जाएगा। रिपेयरिंग प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो जाने के बाद क्लोज के ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब अगर हम Microsoft Office के किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो वो अब ओपन हो जाएगा। दोनों प्रोसेस में कौन सा प्रोसेस आपके लिए हेल्पफुल होता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.